दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि पोको सी थ्री या C thirty one में आप किस तरह से screen timeout set कर सकते हो। screen timeout सेट करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपने मोबाइल के सेटिंग पे चले जाना होगा। आप सेटिंग को ओपन कर लोगे और सेटिंग को ओपन करने के बाद आप ऐसे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन दिखेगा। इसमें जा कर के आपको स्लीप टाइम सेट करना होगा। ये भी बताऊंगा कि क्यों ज़रूरी होता है। अगर आप डिस्प्ले में जा कर के यहाँ पे screen timeout सर्च करने की कोशिश करोगे तो आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे सेट करने के लिए आपको ये लॉक स्क्रीन का सहारा लेना पड़ेगा। यहाँ पे जाओगे और यहाँ पे आपको स्लीप टाइम मिलता है। अब यहाँ पे स्लीप टाइम स्लीप टाइम ही आपका screen timeout होता है। और यहाँ पे जितना टाइम भी आप सेट करोगे, जैसे कि यहाँ पे मैं थर्टी सेकेंड यहाँ पे सेट कर देता हूँ, तो थर्टी सेकेंड तक अगर डिस्प्ले को मैं टच नहीं करता हूँ तो थर्टी सेकेंड तक इसकी डिस्प्ले ऑन रहेगी। इसके बाद ये स्लिप हो जाएगा। और अगर फिफ्टीन सेकेंड कर देता हूँ तो फिफ्टीन सेकेंड तक यह डिस्प्ले यहाँ पे दिखेगा और इसके बाद off हो जाएगा। अगर आप कंटिन्यूसली यहाँ पे चला रहे होते हो तो कोई दिक्कत नहीं होता है, लेकिन जब आप पढ़ाई वगैरह करते हो तो वहाँ पे आप काफ़ी देर तक डिस्प्ले को टच नहीं करते हो तो आपका डिस्प्ले off हो जाता है। तो off टाइम कितना रखना है, कितने देर बाद off होना चाहिए, वही टाइम है। रीडिंग करते हो तो एक मिनट। तो इस तरह से आप सेट कर लेना। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।